जैसा कि हम सभी को पता चल चुका है कि mahesh babu ने अपने प्रोडक्शन वाली फिल्म मेजर के प्रमोशन के दौरान जो बात कही, जब उसका ट्रेलर रिलीज किया जा रहा था, तो mahesh babu ने कहा कि बॉलीवुड इंडस्ट्री यानी हिंदी सिनेमा जो है वो मुझे अफोर्ड नहीं कर सकता है, मैं तेलुगु सिनेमा में ही ठीक हूं। तो इसे लेकर बहुत बवाल छिड़ गया। बहुत सारे मीडिया वाले अ, mahesh babu को घमंडी बताने लगे, बोले कि इनके सर पर घमंड चढ़ गया, इस तरह की बातें कर रहे हैं। कुछ लोगों ने कहा कि ये आग में घी डालने का काम कर रहे हैं। तरह तरह की बातें लेकर mahesh babu को की जाने लगी। अब इस पर mahesh babu ने जो कहा है वो सफाई देने जैसा तो नहीं है, वो अपने शब्दों पर कायम है और वो जो भी बोल रहे हैं मुझे लग रहा है ठीक ही बोल रहे हैं, क्योंकि उनकी जो स्ट्रांग फीलिंग है वो अपनी फीलिंग के साथ बने हुए हैं। mahesh babu का ये कहना है कि मैं हमेशा से ही तेलुगु सिनेमा में काम करना चाहता था और मैं ये चाहता था कि जो तेलुगु सिनेमा है वो सिर्फ साउथ में ही नहीं बल्कि पूरे इंडिया में अच्छा काम करे, नॉर्थ में भी जाकर अच्छा काम करे, और वो कर रही है। मुझे ये देखकर खुशी मिल रही है। जब तेलुगु सिनेमा अच्छा काम कर रहा है, मुझे यहाँ पर काम मिल रहा है, लोग मुझे पसंद कर रहे हैं, मेरे फैंस मुझे पसंद कर रहे हैं, तो मैं तेलुगु सिनेमा को छोड़कर हिंदी सिनेमा में काम करने क्यों जाऊं। आज हमारी फिल्में यहाँ पर अच्छा काम कर रही हैं, पूरे इंडिया में अच्छा काम कर रही हैं, पॉपुलैरिटी मिल रही है, इसे देखकर मुझे बहुत खुशी मिल रही है और आने वाले दिनों में ये पूरे वर्ल्ड में अच्छा काम करने वाली है और यही मेरी तमन्ना भी है। तो mahesh babu ने सीधे-सीधे तौर पर यह साफ कह दिया है कि वो तेलुगु सिनेमा के साथ बने हुए हैं, तेलुगु सिनेमा के लिए बने हुए हैं और हमेशा आजीवन तेलुगु सिनेमा में ही काम करते रहेंगे। तो ये जितने भी, अ, वाद विवाद लेकर उन्हें चल रहे थे, अब कोई कुछ भी कहना चाहे, उन्हें घमंडी कहना चाहे या जो भी कहना चाहे, इन बातों से उन्हें कुछ फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि अपने साफ-साफ शब्दों में उन्होंने तेलुगु सिनेमा का समर्थन कर दिया है।